Hello and welcome to the channel Aim with Rakesh. मेरा नाम है आंचल त्यागी। ये सेशन हमने शुरू किया है स्पेशली यूपी टीजीटी और पीजीटी की जो परीक्षाएँ हैं उनको ध्यान में रखते हुए। हम सभी को मालूम है कि अगस्त के महीने में एग्ज़ाम होना प्रस्तावित किया गया है आयोग के द्वारा। अगस्त के फर्स्ट वीक में ही इवन ये एग्ज़ाम होना है, तो UP TGT and PGT biology के लिए एक कोर्स शुरू किया है हमने, बहुत छोटा सा कोर्स है, जैसा कि मैंने पहले भी आपको बताया था कि इतने कम टाइम में इतना तो नहीं है कि हम पूरे सिलेबस को बहुत अच्छे से कवर कर पाएंगे, बट जितना हम कर सकते हैं डेली के डेली बेस पे एक आपकी हेल्प इससे हो जाएगी कि डेली बेसिस पे आप एक एक टॉपिक उठाकर स्टार्ट करना शुरू करेंगे, पढ़ना शुरू करेंगे। थोड़ा यहाँ हम वीडियो में आपके साथ डिस्कस करेंगे, क्वेश्चन की फॉर्म में लेंगे, लेकिन उसकी जो व्याख्या होगी उससे आपके एक से ज़्यादा कई क्वेश्चन सोल्व हो सकते हैं। ठीक है, अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें, और अगर आपको वीडियो पसंद आए, जो कि आपको लास्ट तक देखनी पड़ेगी उसके लिए, अगर आपको उसके बाद वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक शेयर कर, जरूर करें। और पीडीएफ नोट्स के लिए हमारा चैनल एम विद Rakesh का जो ऐप है एम कृति नाम से, उसको ज़रूर सब्सक्राइब करें। एम कृति को प्ले स्टोर से आप इंस्टॉल कर सकते हैं। ठीक है, शुरू करते हैं आज का वीडियो। पहला वीडियो हम इवोल्यूशन के ऊपर पढ़ चुके हैं। आज का वीडियो है हमारा जिसमें हमने रिप्रोडक्शन की बात की है, reproduction specially plant reproduction. Okay, second part जो हम रखेंगे, जो थर्ड डे का लेक्चर होगा, उसमें हम रिप्रोडक्शन में एनिमल वाला जो पार्ट है उसको कवर करेंगे। ठीक है, चलिए इस टॉपिक का पहला क्वेश्चन मैं पढ़ने जा रही हूँ, शुरू करती हूँ। A fruit, a true fruit develops from, जो ट्रू फ्रूट्स होते हैं वो किससे डेवलप होते हैं? पहला कंप्लीट फ्लावर से डेवलप होते हैं, सेकंड ओवरी से डेवलप होते हैं, सी थैलेमस से डेवलप होते हैं, या नन ऑफ the above. ठीक है, तो हम अमूमन क्वेश्चन देखते हैं अपनी बायो में ट्रू फ्रूट्स और फॉल्स फ्रूट के बारे में। ठीक है, तो ऐसा माना जाता है कि जो भी सीड में जो भी पार्ट ओवरी से, किसी भी फ्रूट का जो भी पार्ट ओवरी से डेवलप होता है कंप्लीटली, वो ही ट्रू फ्रूट होता है। इसके अलावा किसी भी पार्ट से अगर कोई फ्रूट डेवलप, डेवलप हो रहा है तो उसको हम फॉल्स फ्रूट बोलते हैं। ठीक है, अदर देन ओवरी अगर कोई भी फ्रूट डेवलप हो रहा है किसी भी पार्ट से तो उसको फॉल्स फ्रूट बोलते हैं। जैसे कि फॉल्स फ्रूट हम एप्पल को बोलते हैं, बहुत ही कॉमन एग्जाम्पल है एप्पल। कैश्यूज हैं आपके, काजू, स्ट्रॉबेरी, ये सब कैसे हैं? फॉल्स फ्रूट के एग्जाम्पल हैं। इसके अलावा आपके जो भी ज़्यादातर फ्रूट्स हैं, जैसे कि कुकुम्बर हुआ, नारियल हुआ, कोकोनट, ये सब हमारे ट्रू फ्रूट्स में आ जाते हैं, ठीक है। एक टर्म और आ जाती है साथ साथ, ट्रू फ्रूट हो गया, फॉल्स फ्रूट हो गया। ट्रू फ्रूट मतलब कि ओवरी से डेवलप होने वाला फ्रूट, एंड फॉल्स फ्रूट हो गया अदर देन ओवरी, किसी भी पार्ट से डेवलप हो जाए, थैलेमस से हो जाए, पेटल से हो जाए, कोरोला कैलिक्स, किसी भी पार्ट से डेवलप हो जाए, उसको हम फॉल्स ही बोलेंगे। ओके, तो मैं बात कर रही थी ट्रू फ्रूट और फॉल्स फ्रूट के अलावा एक टर्म और होती है जिसको हम बोलते हैं पार्थेनोकार्पिक फ्रूट। पार्थेनोकार्पिक फ्रूट, हिंदी में इसको बोलते हैं अनिषेक फलन, अनिषेक फलन फल, ठीक है, निषेक। ओके, तो ये वाले फ्रूट क्या होते हैं, देखिए जब हम एक रिप्रोडक्शन का बेसिक उठा के लेते हैं तो उसमें पहले दो हैप्लोइड नंबर के सेल्स होते हैं आपके, ठीक है, जिनको हम गैमेट्स बोलते हैं, male gamete and female gamete, सही। अब ये जो मेल एंड फीमेल गैमेट हैं, ये दोनों मिलकर के एक टू एंड डिप्लॉइड स्ट्रक्चर बनाते हैं, द्विगुणित संरचना बनाते हैं, जिसको हम बोलते हैं जाइगोट या फिर युग्मक। और ये जो गैमिट हैं दोनों, मेल गैमिट और फीमेल गैमिट, नर और मादा, दोनों गैमिट्स, ये युग्मक, ये होता है युग्मनज, मनज, ओके। तो ये जिस प्रोसेस से मिलकर इस जाइगोट को बना रहे हैं, उस प्रोसेस को हम बोलते हैं फर्टिलाइजेशन, ठीक है, फर्टिलाइजेशन। तो जहाँ ये फर्टिलाइजेशन वाला प्रोसेस ना हो, जहाँ फर्टिलाइजेशन का अभाव हो जाए, वहाँ पर क्या होता है, ये गैमेट डायरेक्ट ही जाइगोट में डेवलप हो जाता है। जाइगोट तो नहीं बोलते हैं हम, गैमेट डायरेक्ट डेवलप होने लगता है एक अडल्ट के रूप में, या कह सकते हैं हम एम्ब्रियो के रूप में। तब उस तरह के फ्रूट्स को पार्थेनोकार्पिक फ्रूट बोला जाता है। ऐसा नहीं है कि पार्थेनोकार्पी जो है वो फ्रूट्स में ही देखने के लिए मिलती है, एनिमल्स में भी देखने के लिए मिलती है। जैसे हनी बीज बहुत अच्छा एग्जाम्पल है इसका, आंट्स एग्जाम्पल है, लेकिन इसको अगले हम लेक्चर में डेवलप डिस्कस करेंगे आपके साथ। अभी पार्थेनोकार्पिक फ्रूट की बात है, मतलब ऐसे फ्रूट जो विदाउट फर्टिलाइजेशन डेवलप हो जाएं उनको हम अनिषेक फलन फल या पार्थेनोकार्पिक फ्रूट बोलते हैं, जिस, जिसका एक बहुत ही अच्छा एग्जाम्पल है बनाना। इसके अलावा दो से तीन एग्जाम्पल और हैं जो कि आप ढूंढेंगे, सर्च करेंगे और नीचे कमेंट बॉक्स में लिखकर मुझे बताएंगे, ताकि आप थोड़ा सा खुद से कुछ भी सर्च करने के लिए मोटिवेट होंगे। एक पॉइंट आप सर्च करने के लिए चलेंगे, दो पॉइंट्स आपको देखने के लिए मिल जाएंगे। ओके, सेकेंड क्वेश्चन है binary fission is a found in amoeba, paramecium, planaria या ऑल ऑफ these. ठीक है, तो बाइनरी फिशन की यहाँ पर बात की है। देखिए एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन हमें पता है क्या होता है, एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन, और दूसरा एक टाइप होता है हमारा सेक्सुअल रिप्रोडक्शन। दोनों में कुछ पॉइंट पे हम डिफ्रेंशिएट कर सकते हैं, जैसे कि गिव मी अ सेकेंड, दोनों में हम कुछ बेसिस पे डिफ्रेंशिएट कर सकते हैं। जैसे कि एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन में केवल एक ही पेरेंट इवॉल्व होता है, one parent, and sexual reproduction में दो पेरेंट्स इवॉल्व होते हैं। ये सिंपल एक मैं डिफरेंस बता रही हूँ आपका। यहाँ पर एसेक्सुअल में गैमेट्स फॉर्मेशन होता है, एसेक्सुअल में गैमेट फॉर्मेशन नहीं होता है, सेक्सुअल में गैमेट फॉर्मेशन होता है। तो इसी एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन के कई सारे पार्ट होते हैं, उसमें से ही एक है फिशन। ठीक है, उसी का एक पार्ट है फिशन। फिशन क्या है? मतलब कि टूटना। टूटने से आप याद रख सकते हैं, टूटने को हम बोलते हैं फिशन। अब जो अमीबा है, कैसी स्ट्रक्चर होती है इसकी? कोई भी एक फिक्स्ड स्ट्रक्चर नहीं हो सकती है, किसी भी रूप में पाया जाता है। तो इसमें बाइनरी फिशन देखने के लिए मिलता है। इसमें क्या होता है, जो पेरेंट अमीबा है वो डायरेक्ट ही डिवीजन के अंदर चला जाता है, डिवीजन उसमें होने लगता है और एक अमीबा से दो डोटर अमीबी बन जाते हैं। ठीक है, तो अब यहाँ पर क्या प्रोसेस इवॉल्व था? कुछ नहीं था, गैमेट फॉर्मेशन हुआ, कुछ नहीं हुआ, ये सेक्सुअल रिप्रोडक्शन था और फिशन था, मतलब कि टूटना था, तो एक अमीबा दो हिस्सों में टूट गया, इसी को हम बाइनरी फिशन कहते हैं। सेम प्रोसेस हमें पैरामीशियम में देखने के लिए मिलता है और यही प्रोसेस हमें प्लेनेरिया में भी देखने के लिए मिलता है। इसी माध्यम से इन तीनों प्रकार के जीवों में एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन हमें देखने के लिए मिलता है। तो जो इसका सही आंसर है क्वेश्चन का वो होगा option number D, all of these. हमें इन सभी में बाइनरी फिशन देखने के लिए मिलता है। इसके अलावा बाइनरी फिशन के दो टाइप्स आप हम नीचे इस क्वेश्चन के लिए भी कमेंट बॉक्स में डालेंगे। मैं हर एक सवाल पर कोशिश करूँगी आपको कुछ ना कुछ क्वेश्चन दूं ताकि आप उन सभी टॉपिक से रिलेट कुछ ना कुछ जानकारी पढ़ें और नीचे लिखने का कष्ट करें कमेंट सेक्शन में। बढ़ते हैं थर्ड क्वेश्चन की तरफ। Micropyle is found in, okay, ये एक स्ट्रक्चर है माइक्रोपाइल, सीड में है, ओव्यूल में है, दोनों में है, सीड या ओव्यूल में या फ्रूट्स में है। इसके लिए हम बढ़ते हैं अपने पहले नेक्स्ट स्लाइड पे, जिसमें हम सीड स्ट्रक्चर की बात करते हैं। सामने आपको एक स्ट्रक्चर दी गई है जो एक सीड की स्ट्रक्चर है। इसमें रेडिकल है, माइक्रोपाइल है। देखिए ये वाला पॉइंट माइक्रोपाइल है क्योंकि क्वेश्चन में हमें माइक्रोपाइल किया गया है तो इसलिए मैं ज़्यादा इसको हाईलाइट कर रही हूँ। इसके अलावा टेस्टा है, कोटिलिडन है, जिसके बेस पे हम बोलते हैं ना एक बीज पत्री दुई बीज पत्री, मोनोकोटिलिडन, डाइकोटिलिडन, ये कोटिलिडन ही डिसाइड करते हैं कि वो मोनोकोटिल एक बीजपत्री है या द्विबीजपत्री है, ठीक है। रेडिकल एक स्ट्रक्चर और होती है जिसको यहाँ पर एपिकोटाइल ये यहाँ पर दर्शाई गई है, इसको हम बोलते हैं प्लम्यूल। प्लम्यूल ये मैं हाईलाइट इसलिए करके बता रही हूँ, अलग से लिख के इसलिए आपको बता रही हूँ, जो रेडिकल है वो आगे चलकर जब ये मैच्योर होगा प्लांट, जब इसमें वृद्धि होनी शुरू होगी तो जो प्राइमरी रूट्स बनेंगी, सबसे पहले पार्ट बनेंगे वो रेडिकल से डेवलप होंगे, और जो आपका शूट बनेगा ऊपर का सारा पार्ट डेवलप होगा वो प्लम्यूल से डेवलप हो गया होगा। तो मेन बात थी यहाँ पर माइक्रोपाइल की, ठीक है। माइक्रोपाइल जो है यहाँ पर सीड में, एक बीज में प्रेजेंट है। एक एडिशनल बात यह आ गई, जो कोटिलिडन होते हैं जिसके बेस पर हम डिसाइड करते हैं कि पौधा एक बीजपत्री है या द्विबीजपत्री। एक बीजपत्री को बोलते हैं monocotyledonous, monocotyledonous N O U S, and इसको बोलते हैं डाइकोटिलिडनस। ये किस बेस पे डिसाइड होता है कि सीड के अंदर कितनी कोटिलिडन प्रेजेंट है उसके बेस पे। दूसरी स्ट्रक्चर ये है आपके सामने ओव्यूल की, ठीक है, this is ovule. Okay, ovule की स्ट्रक्चर में अगर हम बताएँ बीच में क्या हो गया, एम्ब्रियो सैक हो गया पूरा, ये न्यूसेलस हो गया, साथ, साथ में आउटर इनर इंटेग्यूमेंट हो गए, मतलब लेयर्स हो गई, इंटेग्यूमेंट मीन्स लेयर्स। ये माइक्रोपाइलर पोल हो गया, ये माइक्रोपाइल हो गया, this is funicle and this is hilum, यहाँ पर हाइलम है, इस एंड को बोलते हैं हम चैलेजल पोल, ठीक है। ये सब स्ट्रक्चर है, मतलब कि एक ओव्यूल में भी माइक्रोपाइल प्रेजेंट है एंड एक सीड में भी माइक्रोपाइल प्रेजेंट है, जैसा कि अभी देखा था हमने यहाँ पर, ठीक है। अब ये प्रेजेंट क्यों है इसका हम डिस्कशन अभी नेक्स्ट क्वेश्चंस में करने वाले हैं, अगर लेकिन ज़्यादा क्यूरियोसिटी है किसी का तो वो गूगल पे ज़रूर चेक करे कि माइक्रोपाइल जो है इनका फंक्शन क्या है, क्यों है। एक एंड दिया गया है छोटा सा ओव्यूल में, इसको बोल दिया गया है माइक्रोपाइल है, माइक्रोपाइलर एंड है, तो इसका फंक्शन क्या है। तो पहले तो इसके आंसर के बारे में डिस्कस कर लेते हैं कि जो माइक्रोपाइल है वो किसमें मिलते हैं हमें, seed. One second, give me a second. हम्म, तो वो किसमें मिलते हैं हमें, सीड और ओव्यूल दोनों में देखने के लिए मिलते हैं। तो आंसर होगा इसका थर्ड या सी, ठीक है। क्वेश्चन नंबर फोर्थ के बात करते हैं, आइडेंटिफाइड the labelling. Ovule है, यहाँ पर एक डायग्राम दिया गया है ओव्यूल का, जिसके बारे में अभी देख रहा था, उसमें आइडेंटिफाई करना है हमें लेबलिंग क्या कहती है, ये क्या है। ए अभी हमने बात की है, क्या है ये, this is micropyle.
ठीक है, बी क्या है, हमने कोई सिंटेग्यूमेंट है, इसको भी चेक करते हैं हम। सॉरी, बी आपका न्यूसेलस है, सी आपका एम्ब्रियो सैक है, डी आपका चैलेजल एंड है एंड बी आपका न्यूसेलस है। ठीक है, ये लेबलिंग है। एक ओव्यूल के स्ट्रक्चर को आप जरूर याद कर लीजिएगा कि क्या-क्या उसमें पार्ट्स देखने के लिए हमें मिलते हैं। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, that is fifth. What is the other name for double fertilization? It's somatogamy, it's triple fusion, it's central fertilization या फिर none of the above. Triple double fertilization, double fertilization क्या है? देखिए नाम से पता चल रहा है, डबल मीन्स दो बार। अगर कोई चीज दो बार फर्टिलाइज हो तो उसको हम डबल फर्टिलाइजेशन बोलेंगे। तो ये जो डबल फर्टिलाइजेशन का प्रोसेस है ये हमें एंजियोस्पर्म्स में देखने के लिए मिलता है। ठीक है, उनका एक कॉमन, इसको हम कैरेक्टर बोलते हैं डबल फर्टिलाइजेशन को एंजियोस्पर्म्स का। अब इसमें होता क्या है डबल फर्टिलाइजेशन में? फर्टिलाइजेशन का मतलब क्या है? गैमेट्स का मिलना। ओके, गैमेट्स का फ्यूजन, गैमेट्स फ्यूजन। अब कौन से gamete? Male and female gamete, right. Male gamete क्या होता है आपका? स्टेमन होता है, ठीक है, जो कि पोलन बनाता है। जो पोलन है उनका फंक्शन होता है फर्टिलाइजेशन करना। एंड फीमेल गैमेट आपका क्या होता है? ओव्यूल या एग होता है। ओके, या एम्ब्रियो सैक भी इसको हम बोलते हैं, एम्ब्रियो सैक। जो पोलन है उसकी खास बात देखिए क्या है, उसमें दो न्यूक्लियस होते हैं। ठीक है, एंड यहाँ पर न्यूक्लियस के लिए लिखा है मैंने। एम्ब्रियो सैक जो है उसकी खास बात ये है कि उसमें सेवन एट, उसमें एट न्यूक्लियस होते हैं। Seven cell eight nucleus structure एक एम्ब्रियो सैक को बोला जाता है। ये खास रखिएगा बात आप ध्यान, क्योंकि पूछा जा सकता है क्वेश्चन एग्जाम में कि एक डेवलपिंग जो एम्ब्रियो होता है, एक डेवलप्ड एम्ब्रियो सैक होता है, सॉरी, जो डेवलप्ड एम्ब्रियो सैक होता है वो कैसा होता है। तो ऑप्शन ऐसे ही मिलेंगे आपको, eight cell seven nucleus, seven cell eight nucleus, six cell seven nucleus या सेवन सेल सेवन न्यूक्लियस। ठीक है, अब वो सेवन सेल एट न्यूक्लियस क्यों है? क्योंकि यहाँ भी ऐसी एक सेल है जिसमें दो न्यूक्लियस होते हैं, वो कौन सी है उसके बारे में एक देख लेते हैं। ठीक है, पहले डबल फर्टिलाइजेशन को पढ़ने से पहले समझते हैं कि ये क्या है। ये आपके एक पोलन ग्रेन की स्ट्रक्चर है, this is the structure of a pollen grain.
जिसको हम मेल गैमेट बोलते हैं। तो जो ये स्ट्रक्चर है इसमें आपको दो सेल देखने के लिए मिलेंगी, जिसको एक को हम बोलते हैं जनरेटिव सेल एंड एक को हम बोलते हैं वेजिटेटिव सेल। जनरेटिव, यहाँ पर जो वेजिटेटिव न्यूक्लियस है एंड जनरेटिव न्यूक्लियस है, generative cell and vegetative cell, यानी कि दो न्यूक्लियस यहाँ पर प्रेजेंट हैं, एक ये वाला एक ये वाला। बाहर इनमें लेयर्स बनी हुई है, अंदर की जो लेयर है this is intine and जो बाहर की लेयर है that is exine. Exine की खास बात यह है कि जो एक्साइन लेयर है एक बहुत ही खास मटेरियल जिसका नाम है स्पोरोपोलेनिन, इसको भी आप याद रख सकते हैं, इंपॉर्टेंट है। स्पोरोपोलेनिन इसकी बनी हुई होती है। जो स्पोरोपोलेनिन है एक बहुत ही हाई, आ, मैं बोल सकती हूँ हाईली स्टेबल, हाईली स्टेबल एक पदार्थ है जिस पर हाई टेम्परेचर, लो टेम्परेचर या फिर, अ, acidic pH, acidic pH, basic pH, इन सब का फर्क नहीं पड़ता है। हाईली रेजिस्टेंट इसको हम बोलते हैं। तो यहाँ पर एक्साइन जो लेयर है उसमें स्पोरोपोलेनिन प्रेजेंट होता है केवल एक जगह को छोड़कर। वो जगह इसलिए ताकि वहां से जर्म, जिसको जर्म पोर बोलते हैं, वो जगह पे छोड़ के, ताकि यहाँ से जर्म ट्यूब या पोलन ट्यूब बन सके, उसके लिए सिर्फ पोलन ट्यूब बन सकते हैं। और स्पोरोपोलेनिन इसलिए यहाँ पर प्रेजेंट है, तो आपने देखा होगा जो, अ, पोलन्स हैं वो हवा में उड़ते रहते हैं बहुत ज़्यादा। अगर नहीं देखे तो मैं बता देती हूँ, गुड़हल का फूल आप लोगों ने देखा है? गुड़हल के फूल में जो बीच में स्ट्रक्चर निकली हुई होती है उसमें एक येलो येलो सा स्टिकी मटेरियल होता है, वो पोलन्स होते हैं। और पोलन्स इतने लाइट वेट होते हैं कि वो हवा में उड़ते रहते हैं, सबके नहीं होते हैं। अलग अलग स्पीशीज में अलग अलग टाइप के आपको पोलन्स देखने के लिए मिलेंगे। किसी में साइज बड़ा है, किसी में छोटा है, कोई आंखों से दिखाई नहीं देते हैं, कोई हवा में है, कोई पानी में है, हर जगह है, ठीक है। तो पोलन्स वो देखने के लिए मिलते हैं। अब क्योंकि पोलन्स हवा में उड़ रहे हैं, इतना एसिडिक पानी, अ, रे-, जो रेन हो रही है, टेम्परेचर बढ़ रहा है, घट रहा है, तो उसकी वजह से उनको नष्ट हो जाना चाहिए। लेकिन उनको रेजिस्टेंट बनाने के लिए, उनको हाईली स्टेबल बनाने के लिए नेचर में स्पोरोपोलेनिन पहले से ही उसमें प्रेजेंट रखा है ताकि इनकी स्टेबिलिटी को बरकरार रखा जा सके, पोलन्स खराब ना हो। तो यहाँ से जर्म पोर से आपकी जर्म ट्यूब या पोलन ट्यूब निकलकर बाहर आती है। अब जब just suppose this is a pollen और यहाँ से ये जर्म ट्यूब बाहर निकली, ओके। अब एक टर्म हमने अभी पढ़ी थी माइक्रोपाइल, ओके। ये जो एम्ब्रियो सैक है ये वो एम्ब्रियो सैक है जो अभी हमने इस एग्जाम में ये बीच में हिस्सा देखा है, ओके। और ये है आपका माइक्रोपाइल। तो जो वो अभी पोलन ट्यूब या आपकी जर्म ट्यूब बनी है वो क्या करेगी, यहाँ से आके एक ओव्यूल में इस तक जाएगी, इसलिए ये आपका माइक्रोपाइल एंड होता है, ठीक है। यहाँ से जाएगी एम्ब्रियो सैक तक। अब यहाँ जाके क्या करेगी, इसको फर्टिलाइज करेगी।
इसको फर्टिलाइज करेगी कैसे? दो सेल हैं, अभी हमने देखा वेजिटेटिव है और जनरेटिव है। पहले एक सेल जाकर यहाँ पर जो आपकी सेंट्रल एग सेल है उसको फर्टिलाइज करेगी, टू एन स्ट्रक्चर बनेगी जिसको हम जाइगोट बोलते हैं। और अब दूसरी सेल जाकर क्या करेगी, दूसरी सेल जाएगी और वो किसको फर्टिलाइज कर देगी, वो करेगी पोलर न्यूक्लियोई को फर्टिलाइज, जो पहले से क्या था, एक सेल थी टू एन और अब एक और यहाँ पर सेल आ गई, टू एन प्लस एन हो गया तो कितना हो गया, थ्री एन न्यूक्लियस हो गया। ये बनाएगी क्या, एंडोस्पर्म। एंडोस्पर्म पता है आपको क्या होता है? एंडोस्पर्म होता है वो मटेरियल जो एक डेवलपिंग एम्ब्रियो के लिए खाना होता है, उसको नरिशमेंट प्रदान करता है। सिर्फ इस एंडोस्पर्म का काम है आपका जो डेवलपिंग एम्ब्रियो है वो ज़्यादा टाइम तक सर्वाइव कर सके अच्छे से, उसके लिए खाना नेचर ने पहले से ही बना के दिया है। नारियल का पानी जब हम पीते हैं ना, कोकोनट वाटर, वो एक्चुअली में एंडोस्पर्म ही होता है, ठीक है। जब अब आप आगे से नारियल पानी पियोगे, कोकोनट वाटर पियोगे, तो आपको हमेशा याद आएगा कि हम एंडोस्पर्म पी रहे हैं, ठीक है। तो ये एंडोस्पर्म है और ये जाइगोट आगे चल के अपना डेवलप हो जाएगा सीड में, एंड then नया आपका फ्रूट डेवलप हो जाएगा या फ्लावर डेवलप हो जाएगा। ओके, तो इसको डबल फर्टिलाइजेशन बोला जाता है क्योंकि ये यहाँ पर एक ही एम्ब्रियो सैक है, इसकी अलग-अलग सेल दो बार फर्टिलाइज हो रही है। ओके, तो क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं जी। तो other name for double fertilization is triple fusion, क्योंकि हमारी यहाँ पर तीन न्यूक्लियस इन्वॉल्व हुए हैं। Okay, question number six, match the following. A calyx, corolla, stamen, carpel, and B में female gamete, protection, attraction, male gamete. इसको पढ़ने से पहले जरा हम यहाँ आ जाते हैं फ्लावर की स्ट्रक्चर पे। एक वीडियो पड़ी हुई है चैनल पर ही रिप्रोडक्शन के बारे में, plant reproduction, process of microsporogenesis, जिसमें मैंने समझाया हुआ है। आप लोग उसको देखिएगा, उसमें आपको बहुत कुछ समझ में आएगा, ठीक है। इस, अगर आपको प्लांट रिप्रोडक्शन समझ में नहीं आता है तो उस वीडियो को देखिए, अगर आपकी डिमांड होगी तो उसका सेकंड पार्ट भी मैं बनाऊंगी। ओके, फ्लावर है, स्ट्रक्चर यहाँ से शुरू करते हैं। This is receptacle. ये जो फूला हुआ पार्ट है इसको हम बोलते हैं थैलेमस, that is thalamus. इसके बाद ये जो लीफी स्ट्रक्चर है, सेपल जिसको लिखा हुआ है, this is calyx. दूसरी भाषा में इसको कैलिक्स बोला जाता है, और मैं कह सकती हूँ ग्रुप ऑफ सेपल जो है that is calyx.
थर्ड आती है आपकी ये ब्यूटीफुल सी अट्रैक्टिव सी लीव्स, पेटल जिनको बोलते हैं हम, ठीक है। पेटल, पेटल के ग्रुप को हम बोलते हैं कोरोला। एग्जैक्टली बीच वाला पार्ट ये है female part, female reproductive part. ऊपर का पार्ट स्टिग्मा है, यहाँ आकर एंथर आपके, पोलन आपके लैंड करते हैं एंथर से, ठीक है। बीच वाले पार्ट को ये जो स्टिक जैसा पार्ट है इसको हम स्टाइल बोलते हैं। नीचे हमारी होती है ओवरी, ठीक है। ये हो गया आपका एंथर ऊपर वाला पार्ट, और ये हो गया फिलामेंट, और ये पूरी स्ट्रक्चर है एक स्टेमन की। ओके, स्टेमन है हमारे male gamete. Group of stamen को हम बोलते हैं एंड्रोशियम। स्टिग्मा स्टाइल ये हो गई है हमारी पिस्टिल और कार्पल, और ग्रुप को बोलते हैं हम गायनेशियम। मादा जो जनन, जननांग, ज, मादा जननांग एंड नर जननांग। ओके, हिंदी की टर्म मुझे क्लियर नहीं है ज़्यादातर, इसलिए मैं इंग्लिश में ही ज़्यादातर टर्म्स बता रही हूँ आपको, लेकिन मैं कोशिश करती हूँ जितनी भी टर्म्स मुझे पता है मैं आपको उनको बताऊँ। चलिए जी, आ जाते हैं। कैलिक्स का जो काम है, अभी मैंने बताया था जो लीफी स्ट्रक्चर बाहर हैं इस तरह की, उनको कैलिक्स बोलते हैं, मतलब ग्रुप ऑफ, अ, जो हैं सेपल्स उनको कैलिक्स बोलते हैं। इनका काम क्या है? प्रोटेक्शन होता है। जब फ्लावर क्या था, एक बड था शुरू में जब खिला नहीं था, तो इन लीव्स का काम था इसको ऐसे बाहर से कवर करके रखने का, प्रोटेक्शन देने का, ताकि इस पर कुछ भी हानि ना हो जो इसके अंदर एक एम्ब्रियो आपका डेवलप हो रहा है। तो कैलिक्स हमारा काम करता है प्रोटेक्शन का। कोरोला सुंदर होती हैं, कलर्ड होती हैं। इनका मेन काम है अट्रैक्ट करना, किसको? इंसेक्ट को अट्रैक्ट करना, बर्ड्स को अट्रैक्ट करना। वाई? For pollination. Pollination इसलिए क्योंकि जो कीड़े होते हैं हमारे, इंसेक्ट होते हैं, वो भी पॉलिनेशन का एक माध्यम है। उनको अट्रैक्ट करना ताकि, आ, जो पोलन्स हैं वो आ जाएं स्टेम के ऊपर। स्टेमन एंड कार्पल, स्टेमन मैंने अभी बताया है, मेल गैमेट को हम बोलते हैं। स्टेमन एंड फिलामेंट दोनों ही, एंथर एंड फिलामेंट दोनों ही स्टेमन का पार्ट होते हैं। बताया था ना अभी एक ऐसी स्ट्रक्चर थी, और इसकी जो डिटेल स्ट्रक्चर है वो आपको जो लेक्चर पड़ा हुआ है चैनल पर वहां पर देखने के लिए मिल जाएगी। कार्पल हमारे फीमेल गैमेट होती हैं। Okay done. Next question seventh, what is the function of germ pore? I don't think कि मुझे दोबारा से समझाने की ज़रूरत है। मैंने अभी जो आपको स्ट्रक्चर बताई थी पूरी, उसमें बताया था जो एक्साइन है उसमें जगह जगह कुछ गैप छुड़ा हुआ होता है, एक्साइन नहीं होती है, ज-, जिसको हम जर्म पोर बोलते हैं। और जर्म पोर का काम क्या है?
पोलन ट्यूब या जर्म ट्यूब को शुरुआत करना, यहीं से बनना शुरू होता है। So we will go with option number C in this question, initiation of pollen tube, right. Other options को शायद हमें देखने की जरूरत ही नहीं है, उनको हम ऐसे ही एलिमिनेट कर सकते हैं। Okay, release of male gamete, it's not a function of germ pore, it's a function of pollen tube. Don't confuse नहीं होएगा ऑप्शन नंबर डी के साथ। Question number 8, which of the following statement is correct? Sporogenous tissue is haploid. कुछ बच्चे सोच रहे होंगे ये क्या होता है। Endothecium produce the microspore, tapetum nourishes the developing pollen and hard outer layer of pollen is called intine. Fourth option अभी गलत हो, हो गया है क्योंकि जो हार्ड ले, लेयर होती है that is exine pollen की। स्पोरोजीनस टिश्यू is haploid. अगर आपको याद है और आपने लेक्चर देखा है ये वाला, तो मैंने ये बताया था कि जो एंथर है जब हम उसकी स्ट्रक्चर काटते हैं तो कुछ ऐसी आ जाती है जिसमें बीच में इस तरह से कुछ सर्कुलर हमें इसे देखने के लिए मिलेंगे जिसके अंदर टिश्यू भरा होता है, जिसको हम बोलते हैं स्पोरोजीनस टिश्यू। इस स्पोरोजीनस टिश्यू को मैं अगर बाहर निकाल लूँ तो इसके अंदर, सॉरी, इसके चारों तरफ तीन कवरिंग होती हैं लेयर्स की। एग्जैक्टली ये है sporopollenin tissue, sporogenous tissue, sorry, sporogenous tissue. ये टिश्यू होता, इस टिश्यू की एक सेल को अगर मैं बाहर निकाल लूँ तो that is to any number, और इसको बोलते हैं हम microspore mother cell, M M C, या पोलन ग्रेन मदर सेल, ठीक है, पी एम सी या एम एम सी। और ये टू एन होती है नंबर में, तो हैप्लॉइड नहीं होती है, डिप्लॉइड होती है। इतना हो गया है तो इसको हम बोलेंगे ऑप्शन नंबर ए इनकरेक्ट है। B, endothecium produce the microspore, it's not true. Endothecium produce नहीं करती है माइक्रोस्पोर। जो आपके माइक्रोस्पोरो जेनेसिस का पूरा प्रोसेस होता है वो स्पोरोजेनेस टिश्यू के थ्रू होता है और यहीं से माइक्रोस्पोर टेट्राड डेवलप होते हैं। तो ऑप्शन नंबर बी भी इनकरेक्ट है। C, tapetum nourishes the developing pollen, जो मैं अभी बता रही थी तीन इंटेग्यूमेंट्स होती हैं, तीन लेयर्स होती हैं, इसमें जो एम्ब्रियो ये स्पोरोजीनस टिश्यू के जस्ट बाहर वाली लेयर है इसको हम टेपेटम बोलते हैं। टेपेटम नरिशिंग का काम करती है। जब यहाँ पर डेवलप होंगे सारे स्पोरोजीनस टिश्यू के अंदर पोलन्स डेवलप होंगे तब ये टेपेटम उनको नरिशमेंट के लिए यहाँ पर हेल्प करेगी। So we will go with option number C in this question. Okay, now how many meiotic division take place to form 64 pollen grains? Pollen grains किस प्रोसेस के द्वारा बनते हैं? माइक्रोस्पोरोजेनेसिस।
ठीक है, इस प्रोसेस के द्वारा बनते हैं। अगर मैं कहीं पर गलत हूँ या कोई क्वेश्चन इधर उधर हो रहा है तो नीचे कमेंट बॉक्स में डाल दीजिएगा, या कुछ समझ में नहीं आ रहा है तो भी कमेंट बॉक्स में डाल दीजिएगा। सबके डाउट्स को लेकर एक वीडियो मैं अलग से बना दूँगी जिसमें सिर्फ डाउट्स डाउट्स के बारे में मैं बात करूँगी। ओके, माइक्रोस्पोरोजेनेसिस बोलते हैं हम फॉर्मेशन ऑफ पोलन ग्रेन का जो प्रोसेस होता है। इसमें क्या होता है, स्पोरोजिनस टिश्यू से मैंने बताया एक सेल हमने उठाई जिसको हमने बोला एमएमसी और पीएमसी, ये डेवलप होती है, इसमें मियोटिक डिवीजन होता है और माइक्रोस्पोर टेट्राड बनते हैं। ठीक है, टेट्राड चार यानी कि पोलन्स डेवलप होते हैं एक उससे। तो अगर इस हिसाब से देखें, अगर एक एमएमसी सेल से फोर बन रहे हैं तो सिक्सटीन से कितने बन जाएँगे, sixteen into four equals to sixty four. So we will go with option number B in this question. सोलह हमारे pollen sixty four pollen grains जो है उसके लिए सिक्सटीन मियोटिक डिवीजन हमारे लगेंगे, correct. Next, false fruit are found in. False fruit की बात हम सबसे पहले क्वेश्चन में ऑलरेडी कर सक, कर चुके हैं कि अगर अदर देन ओवरी किसी भी पार्ट से जो फ्रूट है वो डेवलप हो रहा है तो हम उसको फॉल्स फ्रूट कहते हैं, कंसिडर करते हैं हम फॉल्स फ्रूट। एप्पल और पेयर दोनों ही फॉल्स फ्रूट है, स्ट्रॉबेरी फॉल्स फ्रूट है, कैश्यू नट फॉल्स फ्रूट है। तो इस क्वेश्चन में जाएँगे हम ऑप्शन नंबर डी के साथ। This is the correct answer of this question, option number D, कि ये सारे ही फॉल्स फ्रूट हैं। ओके, आई होप आप लोगों ने इस वीडियो को एंजॉय किया है, सभी क्वेश्चन सही रहे हैं और सभी एक्सप्लेनेशन जो मैंने दिए हैं वो आप तक पहुँची हैं। अगर आपको कोई डाउट है नीचे कमेंट बॉक्स में आप लिख दीजिए। ये था हमारा TGT PGT UP biology के लिए जो स्पेशल सीरीज किया गया है उसका डी टू, डे टू का लेक्चर, जिसमें हमने बात की है रिप्रोडक्शन फर्स्ट पार्ट के बारे में, first part in the sense plant reproduction के बारे में। अब आपका काम क्या है, इस वीडियो के देखने के बाद टॉपिक उठाइए थ्रू आउट सारा पेंसिल लेके, बिल्कुल अगर आपने नोट्स नहीं बनाए हैं पूरी बुक को पढ़ डालिए, कुछ क्वेश्चन उठा के रैंडमली सोल्व कीजिए। एंड अगर आपने नोट्स, अभी आपके पास इतना टाइम है आप नोट्स बना सकते हैं, शॉर्ट नोट्स बनाइए, वरना हाईलाइट कर लीजिए मेन पॉइंट्स को बुक में ही, ताकि आपका एक क्विक रिवीजन हो जाए। हम मिलेंगे आपको नेक्स्ट वीडियो में, उससे पहले वीडियो को लाइक करना, वीडियो को शेयर करना एंड चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.